देखिए, योगी साधु है, वो साधु बाबा हैं, उनको मंदिर में रहना चाहिए, वो नेता नहीं है। नेता तो अखिलेश यादव हैं, अखिलेश को सीएम बनना चाहिए हमारी सोच से।
तो किंग बनेंगे आप या किंग मेकर बनना चाहेंगे?
देखिए, अभी हम लोग जो भागीदारी संकल्प मोर्चा हम लोगों का है, अभी हम लोग गोल बांध रहे हैं, बन गई है भागीदारी संकल्प मोर्चा। और मजबूत करने के लिए मकसद हमारा है UTTAR PRADEsh से बीजेपी को सत्ता से बेदखल करना। तो बेदखल करने के लिए हम निमंत्रण देते हैं कि जितने भी लोग भाजपा को हराना चाहते हैं, सभी लोग भागीदारी संकल्प मोर्चा के साथ खड़े हो जाएं।
आ, कल जल शक्ति मंत्री हैं महेंद्र सिंह, उन पर आपके सांसद हैं, उन्होंने आरोप लगाया है कि इन्होंने जल मिशन के, के तहत तीस हजार करोड़ रुपए का घोटाला किया है। क्या लगता है कि ऐसा कुछ हुआ हुआ?
अरे सही बोल रहे हैं, उतने नहीं औरों किए होंगे ये सब। भाजपा भारतीय लूट पार्टी हो गई है, ये भारतीय जनता पार्टी नहीं है, भारतीय लूट पार्टी। आपने देखा कि बनारस में प्रधानमंत्री आए, उद्घाटन कर रहे हैं शाम को, और सुबह छत गिर जा रही है। अभी आपने देखा कि पुल बन रहा था और बना नहीं, तब तक पुल गिर गया, दर्जनों लोग मर भी गए थे यहीं बनारस में। तो इनके काम, अभी जो पुल बना अभी इसी साल गंगा जी में बह गया बाढ़ में। तो ये सब भारतीय जनता पार्टी। एक हमने कार्टून देखा था, एक आदमी ने पूछा कि मोदी जी कैसे लूटते हैं, तो मोदी जी को ने बताया कि योजना बना बना के लूटते हैं। तो इन योजना बना बना के लूट रहे हैं। अभी देखिए ये लोग योजना बनाए हैं, एक सौ पैंतीस रुपये का ये झोरा बनवाए हैं जिसमें मोदी योगी की फोटो लगी है, और पाँच किलो गेहूं, पैंसठ रुपये का गेहूं, एक सौ पैंतीस रुपये का झोरा, और झोरे पर मोदी योगी का फोटो प्रचार। लेकिन ये उल्टा ये नहीं समझ रहे कि जनता जागरूक है। छः सौ रुपया, चार सौ रुपये का सिलेंडर छः एक हज़ार में, छः सौ रुपया उसमें, सरसों के तेल में दो सौ रुपया, पेट्रोल में पचास रुपया, डीजल में सब मिला करके एक हज़ार रुपया डेली उपयोग की चीज़ों में, पांच चीज़ों में एक हज़ार रुपया लूट रहे हैं गरीबों से, और दो सौ रुपया उनके यहाँ पहुँचा रहे हैं। तो आठ सौ रुपया तो लूट ही रहे हो, दो सौ कहाँ से दे रहे हो? तो ये लूट मार एंड कंपनी है भैया। जो माननीय संजय सिंह ने कहा बहुत सही कहा है। ये सब लूट रहे हैं माल एकदम, देश को खजाना, देश को बेच के लूट रहे हैं, देख नहीं रहे हैं। प्रधानमंत्री वही काम कर रहे हैं, मुख्यमंत्री वही काम कर रहे हैं, सारे मिनिस्टर लूट मार एंड कंपनी में लगे हुए हैं। देखिए महंगाई चरम पे है। गैस सिलेंडर चार सौ से बढ़ा करके इन लोगों ने लगभग नौ सौ पार करा दिया है। वहीं डेली उपयोग की घरेलू सरसों का तेल है जो पचास रुपये में था, आज ढाई सौ में बेच रहे हैं। जो अरहर की दाल सबके घर एक टाइम बनती है, वो पचास बावन रुपये में थी, आज उसको एक सौ बीस पच्चीस में बेच रहे हैं। वहीं पेट्रोल डेली उपयोग की चीज़ें हैं जो साठ रुपये में था, आज एक सौ दस में बेच रहे हैं। वहीं डीजल जो पंचावन रुपये का था, आज उसको बढ़ा करके ये ले गए लगभग सौ रुपया पहुंचा चुके हैं। महंगाई आसमान पे छू रही है। इनको पता नहीं है कि हम आ, मिट्टी के तेल का हम बंद कर दिए हैं तो मिट्टी के तेल से गरीब क्या क्या काम करता था, क्या क्या उसके कारोबार चलते थे, इनको क्या पता है। जो चीनी कोटे पे मिलती थी इसको ही लोग बंद किए हैं। ये भारतीय जनता पार्टी पूरे देश को बेच करके ये पूंजीपतियों के हवाले करना चाहती है, भारत को गुलाम बनाना चाहती है, भारतीय संविधान को ख़त्म करना चाहती है, नया संविधान लागू करना चाहती है। इन चीज़ों को लेकर के ओम प्रकाश राजभर भागीदारी संकल्प मोर्चा हम लोगों ने मन बनाया है कि 2022 में भारतीय जनता पार्टी को गंगा जी में डूबो डूबो के मारेंगे और इनको UTTAR PRADEsh से सत्ता से बेदखल करेंगे। आ, वो तो जब माल पा जाते हो तो यहाँ से वहाँ कह देते हूँ खट से।
चौदह लोगों का आज हो गया है लखनऊ में तबादला।
मजे को माल ले रहे हैं भैया, पचास लाख, साठ लाख, अस्सी लाख, जैसन जिला हो, मालदार जिला हो, कम मालदार वाला हो, सब रुपया ले लेके कर रहे हैं कि वैसा ही कर रहे हैं।
ये चौदह चौदह इसी हुआ होगा।
सबका वैसा ही हो रहा है। एक एक ट्रांसफर में ले रहे हैं, इतनी पोस्टिंग हो रही है, एक भी बताइए कोई पोस्टिंग इनकी बिना पैसे की हुई? सब में माल ले लेके कर रहे हैं। सब बहुत जुगाड़ू है भैया, सब बनिया है सब ना।
ये तो तबादला हुआ है ना ये तो।
तबादले में देखिए हमारी साफ साफ सोच है, 2022 में सरकार बनेगी, घरेलू बिजली का बिल पाँच साल लगातार माफ करेंगे, गरीबों का इलाज पाँच साल फ्री में होगा, UTTAR PRADEsh में जाति जनगणना होगी। हम लोग मन बनाए हैं कि सरकार बना करके दबाव बनाएंगे, तैंतीस परसेंट आरक्षण महिलाओं को लागू करेंगे, एक समान अनिवार्य और फ्री शिक्षा हम लोग प्रदेश में लागू करेंगे, अमन चैन होगा देश प्रदेश में, भाईचारा होगा, हिंदू मुसलमान नहीं होगा, सिख ईसाई नहीं होगा, अगड़ा पिछड़ा नहीं होगा, सब लोग एक समान रहेंगे, भाईचारा प्रदेश में कायम किया जाएगा। तभी ना समझौता का हो जाए समझौता। हमारा मोर्चा जहां भी जाएगा एकदम ये शर्तें एकदम उनको मानना पड़ेगा।
राजभर जी, प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के जो आदित्य यादव हैं, उन्होंने साफ कर दिया कि वो समाजवादी पार्टी के साथ जाने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। क्या कहना है?
देखिए, जाने से पहले शिवपाल यादव जी हमसे पूछ के जाएंगे, क्योंकि हमारी उनकी जो बात है कि कहीं भी चला जाएगा तो बातचीत करके ही हम लोग चलेंगे। तो वो देखिए राजा के लक्षण परिलक्षित होते हैं। आज UTTAR PRADESH की जनता बीजेपी को हराने के लिए एक विकल्प के रूप में समाजवादी पार्टी की तरफ लोग देख रहे हैं कि समाजवादी पार्टी ही एक ऐसी पार्टी है जो भारतीय जनता पार्टी को शिकस्त दे सकती है। बस सिर्फ इतना है कि अखिलेश यादव जी जितने क्षेत्रीय पार्टियां हैं, छोटी-छोटी पार्टियां जिसको कहते हैं लोग, इन सबको साथ मिला लें तो फिर भारतीय जनता पार्टी का खाता नहीं खुलेगा UTTAR PRADESH में।
अगर समाजवादी पार्टी ऑफर देती है आपको कि आ जाइए हमारे साथ चुनाव लड़िए, तो आप जाएंगे भाजपा को हराने के लिए?
भैया मेरे, हम तो कई बार आप लोगों से भी कह चुका हूं, खुले मन से कहता हूं, भागीदारी संकल्प मोर्चा का दरवाज़ा खुला है। भारतीय जनता पार्टी को छोड़ करके बहुजन समाज पार्टी, समाजवादी पार्टी, कांग्रेस,
तो आप नहीं जाएंगे वहाँ, वो लोग आएंगे या आप जाएंगे?
कि हम तो तैयार हैं, दरवाज़ा खोल के बैठे हैं, चाहे जिसको पीना हो आ जाए। सरकार उनको बनाना है कि हमको बनाना है।
तो आपको लगता है कि बेस्ट सीएम साबित हो सकते हैं अखिलेश यादव?
देखिए, अखिलेश जी ने काम किया है भाई। ये भारतीय जनता पार्टी, आप लखनऊ खड़ा हो जाइए दस नब्बे पर, आपको दिखेगा रिवर फ्रंट, आप वहाँ मायावती का काम भी दिखेगा। आप आगरा के लिए निकलिए, लखनऊ से आगरा एक्सप्रेसवे आप सारे लोग जानते हैं कि अखिलेश जी ने बनवाया। और अखिलेश जी ने एक काम नहीं किया। ये योगी जी कहते हैं ना कि, कि मोदी जी योगी जी की हम किसानों का धन दुगुना करते हैं। कोई ऐसा चट्टी चौराहा गांव नहीं है जहां अखिलेश जी की सौ नंबर की गाड़ी न खड़ी हो। एक बार पत्रकार अखिलेश जी की गाड़ी जा रही थी, चौराहे पर गाड़ी रुकी, आगे एकाएक लाल सिग्नल हो गया, गाड़ी रुक गई। तब तक पत्रकार पूछ गए कि भाई अखिलेश जी आप बताइए आपकी सबसे अच्छी योजना क्या है? तो अखिलेश जी ने कहा कि देखो वो जो चौराहे पर सौ नंबर की गाड़ी खड़ी है वो हमारी then है। तो पत्रकारों ने पूछा इसका मतलब क्या है? कहा देखो कहीं भी जुल्म जाति अत्याचार होता है, कहीं भी विवाद होता है तो सौ नंबर फोन करने पर ये गाड़ी वहाँ पहुँच जाती है।